लो दोस्तों श्रणी मूर में आपका श्वागत है बिहार पुरिश के लिए 2019 के लिए हम लोग मोडल पेपर देख रहे हैं यह मोडल पेपर पाइफ है इससे पले चार मैंने मोडल पेपर दे रखा है आप नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा 100 question में कराता हूं श्में और आपके syllabus की recording ठिक और बिहार पुरिश के लिए साम को आपको प्रती दिन साम को टेस्ट भी आता है ठिक आज साम को टेस्ट नहीं आएगा आज फुल मोडल सेट होगा और कल भी फुल मोडल सेट होगा तो आज और कल नहीं आएगा कल भी मोडल सेट मैंने फुल करांगा ठिक उसके बाद आपका टेस्ट आएगा जिसमें 50 कुश्चन मैं कराता हूं तो चलिए यह स्टार्ट करते हैं हम लोग ठठेरा सब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए जो ठठेरा सब्द है इसका लिंग परिवर्तित करना है ठिक तो यह क्या हो जाएग रिंग परिवर्तित करने के बाद इसका क्या हो ठठेरीन हो जाएगा राएगा पाले की अंसर क्या हो जाएगा सी हो सा है ठीक तो जो बहाव सब्द है इसमें आओ आओ जो है ये लास्ट करें देखियेगा तो ये क्या हो जाएगा पर्तियाइगा तो इसका इंसर क्या हो जाएगा तो इसका सब्द कर आ इसको मैं कुछ बड़ा कर दिया यहां पर आप देख लीजे यह पूश रहा है कि असरवाद का सही शंदी विशेद होता है तो फोर के इंसर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा कुशन नमर फाइफ है कि शत्रू का परवाची सब्द है इसमें से सत्रू का परवाची सब्द बताना है आपको में इसकी समनार्थक सब्द है तो इसका जो हो जाएगा शत्रू का यह हो जाएगा अरी अरी क्या होगा शत्रू का परवाची सब्द होगा ठीक तो ये जो सब्द है तीलग ये डाइरेक्ट संस्क्रीट से निकल कर हिंदी मूप योग होता है तो ये क्या है ये एक परकर का तत्सम सब्द है तीलग क्या है तत्सम सब्द है तो six cancer ये हो जाएगा question number seven है यहाँ पर देख सकते हैं कि सूरज नजर आना का अर्थ क्या है सूरज नजर आना बहुत दिन बाद सूरज नजर में इसके सूरज नजर आने का मत्तब हुआ आता है क्या इसमें से ये बताना है ठीक तो इसका अर्थ होता है बहुत दिन बाद दिखाई देना सूरज न Q tw configurator 9 है कि जो पूझा के योग्धे हो फूछा की योग्धे हो किया हम लोग प्योग करते हैं तो फूछानी है पुझ्य यह है इन इह यह जो है इंके लिए होता है तो उनके ञुझा के वज़ेगा है जो यह भूज हो जाएगा थिक तो पूजा क्या होज़ेगा सी गीतांजली को निया तर रविन नहीं लिखते इसी के लिए 113 में इसका अंग्रेजी अन्वात कर पर हुआ था तो 113 में नोवल पुरुस्कार मिला था क्या है तो यहां पर क्या होगा इसमें से भरना आए आपको डिगरी पड़े होगे इंगलीस में तो यह क्या होगा दो लार्जेस्ट लार्जेस्ट होगा इसका जो लंबाई होता है यह 100 फिर से भी ज्यादा होता है ठीक वेल ऐसी है ठीक तो एनिमाल है तो ग्यारक एंसर C हो जाएगा कुश्य नमर 12 है एन्टो शेन बनाना है मिसकी आपको एन्टो निम मताना बताना है और यह जो होता है इसका विप्रार्थक होता है तो रिकलेस का विप्रार्थक हो जाए यह कटर सुनूगा तो वारक एंसर क्या हो जाएगा कुश्य नमर 13 है कि इसका समनार्थक सब्द होता है मिसकी प्रवाची सब्द सब्द से एक अपथेटिक का बताना है कि अपथेटिक का क्या होगा ठीक यह वला हटा दीजे कि वला नहीं तो मिस एप्रोप्रियेट होगा कि बाई डिस इंट्रेस्टेड होगा कि तो तेरा के इंसर हो जाएगा बी अपसंद यह दो जगाया इससे हटा दीजेगा यह हो जाएगा आपका बी कुश्य नमर 14 देखिए कि ए परसंद हो कि ब्रदर और सिस्टर एक जो आदमी है जो अपने ब्रदर और सिस्टर को मार देता है जान से उसे क्या कहते है उसको इं जैसे बहुत लोगों को एक दिगमार दिया जाता है अब देखते होंगे तो देखते नहीं होंगे सुने होंगे तो चोदह के इंसर क्या हो जैगा इसमें भी हो जाएगा जो ब्रदर और सिस्टर को कुश्य नमर 15 कि माराथा वांटेड दा मूभी स्क्रिक्ट इन ब्लेक औ इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है इन राइटिंग तो 15 के अंसर के वजएगा डी कुश्च नमर 16 यहां सबस्क्राइब निगनी स्टार्ट होता है कुश्च नमर 16 यहां सबस्क्राइब निगनी स्टार्ट होता है इसका मतलब क्या होता है तब यह बंगलादेश यह अब पकिस्तान के नम से जाना जाता है तो 16 के अंसर यह हो जाएगा अस्थाई सदस जो है इनके चीन है रूश है ब्रिटेन है फ्रांस है और अमिर्का है इसके अस्थाई सदस है जिसके पास बिट्टो पावर होता है सुरक्षा परिसत के अस्थाई सदस ऐसे 15 सदस होते हैं लेकिन 10 अस्थाई होते है और 5 अस्थाई होते हैं मैंने उस्षाई उके रिवीजन में यह बटाया है आपको बрах मुख्याले कहां पर है लिम्न मेंसे काकूँ सी नदी भुमद रेखा को दो बार काटी है झानगों नदी है और अफरीकन कॉंटिनेंट का कांगो नजी जो किसे दो बार काड़ती है और अफरीकन 15 ईंटין्ट में ही एक नदी है कि कूडई है कि पर शॉमसे में निया या कब कोई भी आ सकता है question इसमें पूछ रहा है कि कौन सी ऐसी नदी है जो मकर रेखा को दो बार काटती है यह आपको बताना है ठीक तो यह दो मकर रेखा कहने का मतलब किया हुआ यह रहा आपका चांस रेखा 0 डिगरी जो विश्वत रेखा यह रहा आपका 35 डिगरी उत्री को क्या बोला जाता है करकर रेखा बोला जाता है और यहीं 36 डिगरी तच्छरी जब हो जाता है अचांस रेखा उसे हम लोग मकर रेखा बोलता है यह भी अफ्रिकन कॉंटिनेंट में ही एक नदी है लिम पेंपो जो कि इसे दो बार काटती है तो आफ्रिकन क कि एंसर क्या वह जाएगा तो जो विशालतम ऑनुसारभी और गहराई' के दुसारवी गहराई में इसका मरियना ट्रिंच जो है लगबद 1100 मेटर उसकी गहराई है ठीक यह है और जो उसके बाद आता है अट्लांटिक महासागर दुसरे अस्थान पर यह याद रखेगा जो यह है आपको विशालतन महासागर में यह हो जागा परसांत महासागर इस घृतन है जो है किर्ष्णा नदी पर बना हुए थे किस कि अंसर क्या हो जाएग बी हो जाएगा जनसंक्षा धुनत्यों के द्रिष्टे से सबसे पहला जो राज़ा है, यह विहार है, बुद्ध में बैराग भावना किन चार द्रिष्टे के कारण बदल दिये है, बुद्ध जब बैराग में चोड़ देते हैं घर, यह क्या चार द्रिष्टे देखे इसे, ठीक निकले थे प्राप्ति बोध गया में हुआ और सबसे पहला उपदेस यह सारनाथ में दिये थे ठीक तो यह याद रखिएगा तेज के इंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा कुश्य नबर 24 है कि बैदिक काल में बीनमे के माध्यम कुरूप में किसका परयोग किया जाता है बैदिक काल में जो मुखेता बीनमे के माध्यम कुरूप में परयोग किया जाता था जिसका सबसे जादा भाहलू था यह गाय का था किसका था गाय का था तेज कंसर क्या हो गाय को बवित्र माना जाता था और चार वेध है हम लोग का रीग वेध सबसे बड़ा और सबसे प्राचीन वेध है रीग वेध स्यांबिज अथुरुवेध और अजुरुवेध है ठीक यह याद रखिएगा कुश्छन नम्बर 25 कि जंतरमंतर के नाम से बयाधसाला कर निर्माण किसने कर आया था तो आप जरूर यह लगाईएगा पचिस के इंसर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा ठीक यह बैदसाला की यह चारों जगह पर कराये थे इसमें से यह चारों में से कोई अलग नाम उठा कर देगा मालेगे कि जैपुर दिल्ली मतुरा दिया और बीच में यहां पर जोड़ दिया आपक किस की तो कोई शेल की नाली की अस्थापना की गई थी तो वारन हश्टिंगंस के समय जो आया था आपको 1773 का एक डाया था कुशी के बाद कुलकता में एक स्थापित किया गया था यह Regulating Act आ साथ 1770 को कंपणी पर regulation करने के लिए लाया गया था 27 के अंसर C हो जायगा Q28 के भारत में railway तंत्र कम अस्थापित किया गया था जो भारत में railway तंत्र के शुरुवात किया घया था मुंबई से ठाड़ी के बीच में और लाट अडलहौजी के शासनकाल में शुरुवात किया गया था और ये 18-30 में शुरुवात किया गया था तो 28 के अंसर क्या वज़ेगा D हो जाएगा कुश्य नबर 29 कि महनी अठम किस राज की निर्थ है महनी अठम निर्थ रूप से विक्षित निमलेखित में किस राज में हुआ था ये जो विक्षित हुआ है या किस राज की निर्थ है ये वह वह शुकता है ये जो है ये केरल को मसाला का बगीचा बोला जाता है सबसे पूरे विष्य में भी दे सकता है, तो सबसे बड़ा जो मांकाब्य है, यह महाभारत है, उन्हें महाभारत कुछिन पुछा जा चुका है, तो तेस के अंसर क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, कुछिन नंबर 31 की किस अस्थान, किस राज बिधान सभा में सदस्यों की संख्या सवसे जाधा है, जिसकी अधितम है इस विधान सभा में कुं से ऐसी राजे जहां के विधान सभा में सदोसो की सबसे जादा है यह जो है यह उत्तर पर्देस में उत्तर पर्देस में लोग्शभा की सिर्ष गारिति आब interactions नाफ बात को याद रखिएगा और आध न कहीं इन्द्रा-,- इंद्रा-गांधी inward music better नहिं दिया ही था तो यहाँ पर याद रख सकते हैं कि यह जो है राजपल बनी थी यह सबसे पहले सरोजनी नैडू बनी थी और सुचीता किरिपलानी सबसे पहले यह मुख मंत्री बनी थी और परधान मंत्री जो बनी थी यह इंद्रा गांधी बनी थी और जो बिज्या लक्षमी पंडी थी य जोहालाल नहरू के पहन थी, UN में सबसे पहले ये बनी थी इसका, ठिक महिला में, तो 32 के इंसर क्या हो जाएगा, D हो जाएगा, कुशन if 33 के भर्षीर सभिधान की किश्वनसोधन अधिनियम द्वारा, पंचायती रजभ्यवस्था को शविधानिक दरजा दिया, आप से ये पूशे कि पंचायती रज शुरू कहां से किया गया था, या ग्राम पंचायत की 8 ुहालनिक भीवस्था है, लेकिन अपसे ये प बविवस्था को 172 भी धानतों करकर और नगर्वाला जो वी पर्शासन नगरुपालिका को 172 भी धानतों करकर यह पुष्राइड पंचायती राईशको अच्पार हो जाएगै भी पुष्न नबर चोंती से कि भारतिया कि उस्तम न्याले के नयठीश के नियुक्ति कौन करता है जो भारत को उस्तम नियाले के नाइधिस हैं इनकी नियुक्ति हमारे महा महीम राष्टपती करते हैं राष्टपती तेनों सिनाव के परमुख भी होते हैं और तीनों सिनाव के परमुख के जो भी मिसकी अध्यक्स जो हता है उनकी नियुक्ति यहीं क करते हैं राश्टपती बनने के लिए कम सकंग 35 वर्स की आयू चाहिए प्रधान मंत्री बनने के लिए कम सकंग 25 वर्स की आयू चाहिए मंत्री परसद में कोई भी सदस लोक्षभास भी बन सकता है तो उसका भी अगर पूशे तो आप 25 वर्स लगाईएगा और मुख नायदि 18 वर्स से अधिक है अगर उनका ना बोटा लिष्ट में उनके पास है काड तो बोट डाल सकते हैं तो इसके अंसर क्या हो जाएगा 35 का डी हो जाएगा पूश्य नमर 36 है कि भारती शविधान में मौलिक कर्तब कब समिस्ट किये गए जो भारत के शविधान है इसमें मौलिक कर्तब कब जोड़े गए थे तो जो मौलिक कर्तब है ये USSR के शविधान से लिया गया है और अभी 11 मौलिक कर्तब थे जब है अभी जो जो जोड़े ग तो आवस्टी बिलाय अंतरिक्षानु संधान समवर्थी शूची परिवार नियो जण यहां पर देखे समोर्थी शूची पुलीश या केंद्र शूची जन गंदा यहां पर देखे यह जो है इसमें से कौन नहीं मिलान करते है यह बताना है तो इसका भी सख्यान है तो राज तीन सूची तीन सूची बाटा गया है संद सूची राज सुची और समौ रती और अन्तराष्टी योग दिवस मनाया गया और अब अंतराष्टिय योग दिवस मनाया जाता है यह 21 जून को मनाया जाता है 21 जून को मनाया जाता है और जिसके अंसर क्या वज़ेगा D हो जाएगा अमीर कुसुरू को तबला बाद अच्छा बताता था, खड़ी बोली इनी शुरवात क्या था, यह सब याद कर सकते हैं, 45 किंसर क्या हो जाएगा, C हो जाएगा, कुश्च नमर चालिस है कि राष्टिये गान जन गण मानस्वर पर्थम कब और कहां गया गया था, सब लोग ज राष्टिये गान है, जो अर tornado नने लिखा था, राष्टिये गीत जो गया गया था, steve 0896 कर लोगथे देशन में, फैसन क्ल सकते है, और यह अनकेदा धंट परूच double楚, बयूज़ए ने लिखते हैं, तो यह मीतलन में पश्च नमर 31 से कि रचंटा और ये लोरा की गुफा ये अंट्टी जल धारा है कर दे को चिंसर कैना 3 42 कि इंसर डी हो जागे लेवरा डोज जूल जारा यह ठंडी जार जार जारा है जो कि उत्री अमेरिकल से टट सबू जरती है कुश्चन पर 43 है कि हिमाले के अस्थान पर पहले कौन सा सागर था जो हम लोग पहले अभी हिमाले देख रहे हैं 43 कि इंसर क्या हो जाएगा Physics here, काफी सबसे बड़ा उत्पादक कोफी का सबसे बड़ा उत्पादक विasc में कौन देश है कोफी का सबसे ज़्यादा उत्पादक ہے यह हम ब्राजी और अगर भारत में पूछे कौन सबसे ज़्यादा Village है तो आप करनातक लगाइए ग और चाय पुछे तो असम में सबसे ज़्यादा होता है, अगर मसाला पुछे तो यह होता है केरल में सबसे ज़्यादा, ठीक, लेकिन अगर बिश्व में कॉफी पुछे तो यह हो जाएगा, डे, कुशन नदी परिस्थित है, यह जो नदी परिस्थित है, तो यह जो नदी है, ये है महा नदी जो उडिशा में है ये महा नदी परिष्थित है ही राकुन लगांग ठीक तो 46 के अंसर क्या हो जाएगा एग हो जाएगा किस राज का स्वार्धी क्रिशी छेत्र तलाबो दवराशी चीत होता है मैं इसकी तलाबो दवराशी चाहिए किया जाता है सबसे ज्यादा किस राज का ये तमिलाडू का दच्छिड का राज है तो 47 के अंसर क्या हो जाएगा इंद्रा गांधी परमाडू अनुसंधान केंद्र कहा परिश्थी थे जो इंद्रा गांधी परमाडू अनुसंधान केंद्र है ये कहा परिश्थी थे ये कल पक्कम मीश्थी थे याद रखेगा 48 केंद्र क्या हो जाएगा ये डी हो जाएगा और सबसे पहली जो वह हो जाएका किसकी स्वाराधिक जाती संख्या है यह आपको बताना है सिडिल ट्राइब यह कौन सी ऐसी राज है तो यह दो राज में कौन से है तो मध्ध परतेश में सबसे जादा फिर उसके बाद 36 करती है इसका इंसर हो जाएगा उचास की इनसर क्या हो जाएगा ईयों अपको बताना है यह हैं गुडावरी नथी क्या गया फि कि एक इसका राश्टी करण कब किया गया था तो धेंगा को शहत्र का है इसको इस सप्सचापना कर गाए गए ग्राम से ज्यादा यह पैसे दिने डिये तिक क्रिसेंगया था यह जो खिया गया था है यह दो अक्टूबर सिर्फ किया एवाली पहली कमपनी थी यह पहली लंकी ठीच जो भारत में अस्थापित हुँई थी यह नोच्छाम सुक्राइब निमलीकषिद में मानु भिकास रिपोर्ट का पड़कासन कौन करता है जो मानो विकास रिपोर्ट का परकासन इसमें से करता है यह कौन करता है तो UNDP करता है मिलस्की आपका कौन स्वीट तराष्ट विकास करकर UNDP करता है और मानो विकास रिपाड का जो परकासन होता है इसके एकोडिंग भारत कर रहा है कि कितना है आप बता सकते हैं तो comment box में जरूर बताईएगा सभी लोग जो चो यह question कर रहे हैं अगर उनको पता है कि UNDP ने विकास के इस अंदर में भारत को कौन से अस्थान दिया है तो मानो विकास report के कोड़ी तो यह जरूर आपको बताईएगा ठीक तो चोंवन के अंसर A हो जाएगा question number 55 है कि भारतिय सेना ने हाल ही में अपना पहला प्रवतिय युद्ध अभयास शुरू किया है जिसका नाम है जो पहला प्रवतिय युद्ध अभयास शुरू किया गया है इसका नाम क्या है यह आपको बताना है ठीक तो इसका नाम है हीम विजय हीम विजय नाम है 55 गंसर क्या हो जाएगा बीव जाएगा question number 56 है कि हाल ही में किन 3 देसों के बीच माला बारसां अभयास अभयास पुछ रखता है किन 3 देसों के बीच होता है और किन 3 देसों के बीच सुबारंब हुआ है तो यह हमार भारत है अमिर्का है और जपान है ठीक यह 3 देसों के बीच होता है अस्रेलिया भी बार-बार बोल रहा है आने के लिए लेकिन अभी इन 3 देसों के बीच होता है ठीक तो 56 गंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा कुशन नमर 57 है कि किस भारतियों को हाल ही में अमिर्का में सिक्षा से सम्बंदित The Education Excellence Award 2019 मिला है The Education Excellence Award 2019 से समारित किया गया है यह कौन है तो यह अनंद कुमार है कौन है अनंद कुमार सुने होंगे नाम आप ठीक तो 57 के अन्सर क्या हो जाएगा C हो जाएगा कुशन नमर 58 के हाल ही में किस सहर में साइबर अपराद जांच का पहला राष्टे सम्मेलन योजित किया गया है साइबर अपराद जांच के लिए सबसे पहला जो राष्टे सम्मेलन योजित किया गया है यह कहां पर किया गया है तो यह हुआ है दिल्ली में कहां पर हुआ है नए दिल्ली में तांठावन के इंसर क्या वज़ेगा बी हो जाएगा कुशिन अपर उनसाठी के हाल ही में राजनक सी ने किस बीमान में उडान भरने वाले भारत के पहले रक्षा मंत्री बने भारत के पहले रक्षा मंत्री बने इस बीमान मुडान भरने वाले टिक ति इसका नाम आपको बताना है ति इसका नाम क्या है तेजस क्या है तेजस है तो इंसर के इंसर क्या होज़ेगा देखे तेजस नहीं मिराज मार्ग के यह कौन है तो यह जरूर रखियेगा कि राजनसी है रक्षा मंत्री यह 30 में भरे थे ठीक और भी जैसे में यह उडान भरने भरे हैं ऐसे नहीं कि तेजस में ही उडान भरे हैं लेकिन राफिल्म के भी सवारी की तो ऐसे करकर आप देख सकते हैं कि उनसर केंसर जो हो जाएग पर 29 अगस्त को प्रते 1 साल भारत के राष्ट के खेल दिवस मनाया जाता है किसके जनम दिन पर मनाया जाता है तो मेजर ध्यान चंद्र खांफी के जादूगर भी बोले जाते थे इन्हीं के जनम दिन पर 29 अगस्त को हम लोग क्या मनाते हैं याद रखेगा यह कूशन direct होती है N3 इसके सिर्जन में कौन-कौन सी क्या होता है जल्दSabre सुधितम रूप क्या ह होता है यह भी बिपेसी कोंशा हुआ हुए और इसे कम हुआ 0-7 की बीश्त आम लिया हुता है इसा वर्सा के जल को क्या मना जाता है लेकिन अभी आप देखते हैं कि वर्सा का जल को वारिस हो जाता है उसके बाद कुरू वाला वारिस में ता आपका अमलिए वर्सा भी होता है एसिड योगी उपर के तरह बहुत धुआ बहुत जैसे की जवासम के धुआ चले गए होते हैं वो बारिस के साथ आते हैं तो खधार उधर देते हैं जैसे ताज महलुआ या लाल किला खधार देते हैं पानी जब बरसता है तो उसार वाले छित्र में जवासम इंधन वहापर है तो ओपर करिया जिसमें हानी होती है इसके कितने समस्थानिक है क्या जाता है इसके समस्थानिक में जा श्या है कुश्यन नमबर पैसा थे कि बैकिंग सोडा का रासानिक नाम क्या है जो बैकिंग सोडा है बैकिंग सोडा है इसका रासानिक नाम क्या है यह आपको बताना है इसका जो रासानिक नाम है बैकिंग सोडा का रासानिक का सोडियम बाई कर्बोनेट है ठीक सोडियम बाई कर्बो जाता है और जो तरल वाला कड़ रहते है वह भूले रहते है ठीक यह छट-छट-छट कैंसर क्या हो जाएगा भी हो जाएगा ठीक कुशन नबर 66 है कि बल का गोडन फल है जो बल है इस किसका किसका गोडन फल है यह आपको बताना है यह फ्रमूला याद रुखिएगा क्योंकि आपको वैसा कोशन भी दे देगा तो बल का फ्रमूला क्या होता है यह वराबर एम के मिसकी मास इंटू एक्सिलेशन मिसकी आपक केंसर स्थी हो जाएगा और प्रिष्टिय तनाव के कारण ही यह भी क्या बोला जाता है आपको बारिस का बूंद गोला होता है यह याद रखिएगा कुश्चन नमबर 58 है कि यह चोटी बूंद बड़के हैं और क्रिष्टिय तनाव के कारण क्वश्चन नमबर 69 है कि उसमें सबसे जो बीचलित होता है यह बैग नहीं होता है कौन से रंग होता है, बैगनी रंग होता है, 69 के इंसर क्या हो जाएगा, C हो जाएगा, question number 70 है, किसी तारे के रंग से पता चलता है, किसी तारे के रंग अगर है, तो उससे उसका क्या पता चलता है, क्या पता चलता है, तो 70 के इंसर क्या हो जाएगा, C हो जाएगा, सूरज भ सब्स t के लंवर्टर होता है इस में उर्जा का होता है कैसे होता है तो धौनी से बिधूत र साथ बहुनी होगा पर देखर हमें योजाएगा तो यह यहाद रखेंगा कि इसमें क्या होता है सबसे पहले बिधूत र साथ करिक तत्पसंद होनी में ऊजा में या पर वरतित हो जाता है या ध्वडिवद से सिथे ध्वनी भी कहीं कहीं दिया रहा था तो वह आप लगा सकते हैं靡 क्वशन civs इ Ide contrary Communidade question no 74 एक मील बराबर होता है यह बराबर होता है कि चलने वाला पैधाल मील Size समुंदरी मील की बात नहीं की जा रही है होchien 1.8 किलो मेटर के बराबर होता है लेकिन जो हमारे पैधाल चलने वाला मिस्की आपका जो दोड़ भीहार पुलिश में फिचकल के लिए एक मिल है तो एक मिल के तने के बराबर होता है एक उरेड जो होता है वन पैंट सिक्स वन किलो मिटर के बराबर होता है मिस्की सोलो सु मेटर से कुछ ज्यादा होता है तो 74 के अंसर क्या वाज़ेगा डी मिस्रद हातु होता है किसका मिस्रद हातु होता है यह आपको बताना है उच बिशिष्ट परतुरद और निम्न गलनांग होना चाहिए निम्न बिशिष्ट परतुरद और निम्न गलनांग होना चाहिए निम्न बिशिष्ट परतुरद और निम्न गलनांग होना चाहिए तो इसलिए इसका इस्तमाल किया जाता है इसलिए इसका इसलिए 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 होनी हो जाए यह परकास और धहनी दोनों में घटित नहीं होती, यह कौन सी परकिरिया है, यह जो है, यह आपको बताना है, तो यह आपको जरूर लगाना है, तो यह जरूर लगाना है, तो यह इसका एंसर क्या हो ज़िएगा, से हो जाएगा तो परकास्टहुनिहूं में घाटित नहीं होती है तोiénे सब्सक्राइब आफ्रos सब्सक्सक्राइं कि जो एक रूजी में जो अध्यन किया जाता है यह गासू साधृ कि यह चांज और प्रोटो प्रोटो प्रतम किस ने किया था किया था परियोग सब्सक्राइब परियोग सब्सक्राइब किया था इसका इंसर क्या होज़ेगा 79 का सी उड़ेगा कुछ नमर 80 है कि DNA के दो हिलेक्सिक मोडल या पर रूरूप को पहली बार किस ने पर सावित किया था यह किस ने किया था तो वार्टसन एंट क्रिक ने किया था इसका इंसर क्या वज़ेगा पुष्ण नमर 82 है कि बच्चों में रिकर्स जो बिमारी होती है और बैसक में यह किसकी कमी के कारण होता है तो बच्चों में रिकर्स होता है और बड़ों में यह होता है यह किसकी कमी के कारण होता है तो यह बिटामिन डी की कमी के कारण होता है और विटामिन डी की परचूर मात्रा कहां पर मिलती है वो सूरज के परकास में मिलती है तो 82 कैंसर क्या ह हो जाएगा यहां पर यह हो जाएगा ठीक का परचूर मातला इसका गाजर में मिलता है तो यह याद रखिएगा कुश्चन होते हैं कि प्रोटीन होते हैं लिपीड होते हैं कि मंड होते हैं तो यह ग्लाइको जीन के रूप में संचित भुजबदार्थ पराया होता है यह हो जाएगा कुश्चन कि अरन का मुक्षिकार क्या होता है यह अपको बताना है यह पूर्टीन स्लीसर्ण में साहइता करता है टीक तो यह जो होते हैं कि मानो मस्तिक कितनी गराम का होता है जो दो मानुमस्तिक होते हैं लगभग कितनी गराम क्यों होते हैं तिक तो महिला में यतना होता है और पुरूश में इतना होता है 100 गराम कंतर होता है तो फ़ले 85 क्या अंसर की हो जायगा यहोजाएगा कि ये अपको बताना ओं डिक जो रगिस्तान में पौधे होते हैं He तो यह 86 के इंसर भी हो जाएगा कुश्य नमर 87 देख लेते हैं निमलीखीते में कौन सा सबसे अधिक इस्थित परितंत्र या परिस्थितिक तंत्र है इस्थिर है एक जगह है यह परितंत्र है सबसे इस्थित परितंत्र कौन है तो यह महसागर जो बिसमें इस्थित महासागर है यह इस्थित परितंत रहते, 87 के इंसर हो जाएगा D, कुशन नवर 88 है कि मानो सरीर में जो है फास्पोरस पाया जाता है कहां पाया जाता है यह है आपका कुशन कि मानो सरीर में फास्पोरस पाया जाता है यह कहां पाया जाता है तो अस्थियों और दातों में पाया जाता है जो फास्पोरस यह कैल्सियम होता है यह अस्थियों औ में से किस वायू परदूसक के कारण मनुस में तंत्रिका तंत्र समंधी रोग होता है तंत्रिका तंत्र समंधी रोग किस के कारण होता है वायू परदूसक के कारण ठिक तिये सीसा के कारण होता है क्या सीसा कारण मानेस विकार भी होते हैं तो 89 के अंसर क्या हो जाएगा यह ह हो जाएगा ठीक अब यहां समयथ आपका स्टार्ट होता है तस को शनमयथ क्या आते हैं लिबस के कोडिंग आपका तो मैं आपको बताना है यहां पर देखें यहां पर क्या है कि पान संख्याओं का आउसत 18 है एक संख्या छोड़ देने पर आउसत 16 हो जाता है तो छोड़ी इस संख्या क्या है यह आपका मैत है देखें मैं इसके लिंक के नीशे मैं एक लिंक दूँगा उसके नीचे Facebook का मैं देदूगा अमीत इसके फोलो कर सकते हैं वहाँ पर जो भी है मैं छोटी-छोटी पिक्चर के रूपे पढ़ने वाला जो भी आपती इंसान के लिए जरूरी है वहाँ पर पुष्ट करता हूं कल ही मैंने बनाया है और उसे ज्यादा से ज्यादा आप यह करिए ठिक मैं नीचे लिंक के देद कर देर है मैं इसकी 1 संख्या छोड़ रहा है और और हो सलब हो जाता है तो छोड़ी घी संख्या क्या है तो मैंनोस यहां पर 4 कर सकते हैं इसकी 4 संख्या हुआ और इसकी 6 संख्या यहांसा घटाते हैं यहां पर आता है क्या आना चाहिए आपको छे आना चाहिए तो यहां से जड़ते निकल जाते हैं यहां पर यहां पर यह वाला कट लीज़े यह वाला नहीं होगा यह सी ही होगा मैंने आपके सामने बना कर दिखाया है कि 5 संख्याओं का आउसत जोड़ता 18 पाचे 90 ही होता है और इसमें से अगर 64,66 घटाते हैं यहाँ पर 6 आया और यहाँ पर 226 आयगा तो यह सी ही होगा तो ऐसे confusion होता है तो खुद से बना लीजिए और बार बार उसे मिलान कर लीजिए question number 92 है कि इतना मीटर विमाओं वाले कमरे में रखी जारने वाली सबसे लंबी छड़ की लंबाई क्या होगी बहुत ही असान question है लेकिन अगर आपको तरीका नहीं पता है तो उसको क्या करें सीधे इसे root डालिए और इसको square कर दीजिए तो मैं इसको square कीजिएगा तो निकाल लिएगा तो नीचे के तरफ मैं इसको बनाया हूँगा नहीं बनाया हूँ चलिए मैं बना कर आपको दिखा देता हूँ इसमें देखिए मैं इसे बनाता हूँ इसका 144 आता है, रूट में, ठीक, और इसका 181 आता है, और प्लस इसका 64 आता है, टीनों को जोडते हैं, तो रूट में 289 आएगा, इस पले रूट बनाइए, 289 आजाए, अब यहाँ पर आप देखिए, इसको जब निका लिएगा, तो यह 17 निकल कर जाएगा, इसकी 17 मिटर पर लंबी छड़ इसमें रखी जा सकती है, तो 92 की अंसर क्या वाज़ाएगा, ब्हुत यह चाहीगा, बहुत यह आसान है, बस रूट डालिए, और इसको स्को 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 जोड़कर बाहर निकल पर आजाए, वहीं सबसे लंबी छड़ यहां पर देखिए तो अंतर दिया हुआ है यहां पर इसे कैसे निकाल सकते हैं यहां पर देखिए यहां पर देखिए तो इसे कैसे निकाल कर आजाएगा अगर इन दोनों का जोड़ कर पुछ रहा है कि इन दोनों का योगभल कितना होगा अगर दोनों को जोड़ा जाते हैं यहां पर देखिए यह दे रहा है उनकी आयू का योग है कितना होगा तो एकस बराबर कितने आया है यहां पर एकस बराबर छे आ गया है तो इनको जोड़ते हैं च्छतरी में इसकी इनको जोड़ते हैं तो क्या आता है आपको थ्री एकस पलस से में नेक्स जोड़िएगा तो ते नेक्स आए समनातर चत्रभूजा ठीक और ये पूष रहा है कि एक कोंट उसके सबसे छोटे कोंट के दुगिनेश तीस कम है इसके सबसे बड़े कोंट के माप गयात कीजिए ठीक ये छोटे कोंट के आप जानते हैं आमने समने के 180 डिगरी हो जाता है इनका तो ये जेव बोल रहा है सबस इचारदेजों रहाला सब्सक्ति हना यह है सबसे बनाया है वह Soul आप दिहान से देख सकते हैं यह नीचे मैंने बनाए हैं यह आपको अब आईए कुश्च नमर 95 है कि तीन वर्स पूर्व एक कस्वी की जनसंख्या यह ऐसे कुशन आता है यह यह देख सकता है कि तीन वर्स परसंट के डायरिक्ट से यह पाच परसंट से बढ़ रहे हैं तीन वर्stat कितने बढ़ यह दूसरे में 2 परसंट फूर्व और आई परसंट परसंट से बढ़िसारे में 5 परसंट से बढ़िसकि वर्तमान जनसंख्या कितना तो बढ़ा देजिए तो इससे बढ़ाईगा तो कैसे बढ़ाईगा दू तरीका से बढ़ा सकते हैं पहले 16% के कितना निकाल लिए 3% निकाल कर फिर उसमें इतना निकाल दीजिए तो बढ़ जाएगा लेकिन यहां पर सबसे आसान तरीका क्या है 16 जितना मिस्की संख्या है वो लिख लिए इसका 1 भाई जितना बढ़ रहा है उतना बढ़ा है फिर उष्का जितना बढ़ रहा है मिस्क उतना और फिर उष्का उतना ठीक तो ऐसे करकर आप निकालिएगा तो यह निकल गर जनसंख्या आप आजाएगा और इंसर यहाँ पर निकल गरा जाएगा कोशिस पर यह बनाने के लिए ठीक तो यह बन जाएगा यह जरूरा बनाईएगा दो तिन तरीचा है इसका बनाने के लिए मैंने पहले भी बता चुका हम कोशिन नमर 96 है कि 6X स्क्वाइर प्लस 7X माइनस 3 को इसमें से बताना है कि इसमें से क्या होगा यह बीजगडीत का कोशिन है तो ऐसे कोशिन आते हैं कभी-कभी तो ऐसे कोशिन कर लेते हैं इसको आपको दुगाती समिकरण पढ़े होंगे तो इसको तोड़िए और इसको तोड़िएगा तो यह पर क्या आ जाएगा यहाँ पर हो जाएगा यह तोड़िए Each X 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 यह आपको आपको कैसे निकाला जाता है यह आपको आना चाहिए तो ऐसे सबसे पहले क्या कही आया जाता है कि ऊपर वाला का क्या निकाला जाता है मसा निकाल दिए यहां पर यह यह दिया है इसका फले इस सब का मसा निकालियो ठिक और इसका लसा निकालियो मिसकी नीचे वाला का का निकालियो अगर LCM पुछता है तो ऐसे opposite हो जाता है Merc F P Puschhye मिसकी SCM महत्म समपर तक पुछा है और्ट, निए, उपर वाला का निकालाँ, यहां पर क्या क्या होतो है, नीचे देखे, आपर मैंने निकाला है, शाओ, चोओधा, शाट का एसीर फंगले जए, फिर देखे, नोव, पंद्रह, और यहां पर देखे, आपके, दस, का, एलस्याम निकाल लिजे नीचे वाला का LCM निकाल लिजे और यहां पर क्या होता है मसा पर उपर वाला का क्या होता है मसा और नीचे वाला का लसा तो जो आजाएगा आपका साथ आजाएगा विसकी मसा इसका और जो लसा आजाएगा यह नमबवा यहां पर यह आपका इंसर हो जाएग कुश्यन अपर 98 है देखे मैथी में समय लगता है और आप भी मैथ के लिए समय जरूर बचा लिजेगा महाँ पर क्योंकि मैथ के लिए 20 मिनट नहीं बताइएगा तो 10 कुश्यन आपका मैथ जो मैथ बनाईएगा या तो सही होगा या गलत होगा बना सकते हैं बहुत ही असान तरीका है पहले आप देख सकते हैं यहां पर लाब कितना है और यहां पर देख सकते हैं कि लाब ब्राबर क्या हो जाएगा कुश्यन नमर 99 क्या रहा है कि इसका यह रूट में यह पूरा उपर से रूट है और इसका बहली बताना है ठीक यह क्या है ऐसे संख्या है इसकी 248 प्लस रूट में 64 है तो पहले इसे निका लिए यह वाला रूट का 242 ही रहेगा और प्लस यह निकल कर इहाँ से नहीं आएगा तो क्या होज़ेगा 8 हो जागा तो रूट 248 है अपर दिखिए तो रूट 248 और यह वाला जब निकलेगा तो प्लस आट हो जाएगा यह भी रूट ही में रहेगा तो जोड़ दीजे यह 0 नहीं होगा 248 और इसको जोड़िएगा तो कित्ते आजाएगा आप जोड़ते हैं तो जोड़ कर ठिक यहां पर 248 प्लस आठ तो शुल्ला पांच अब 256 किसका हो इसका आप जैगा तो शुल्ला का हो जाएगा तो निस गैंसर के वरग दे रहा है और वर्ग दे रहा है वर्ग के फूज़ा बराबर होती है और अगर विकर्ड की फर्मूला hypoth पुछा तो अंद रूट्टू इंटू बूजा यह बिकर्ड की फर्मूला होती है ठीक तो क्या दिया है इसका विकर्ड दिया हुए चैदियं और रूट। यहां पर निकल करा जाएगा यहां पर है चेट एक यहां निकल कर आजाएगा अब इसका कर दीजिये क्योंकि होता है यह नो हो जाएगा और यह निकल करा जाएगा तो सव के अंसर भी हो जाएगा यह था कोशन कोशन कैसा लगा जरूर बताइएगा और मैंने यह कल भी आपको फुल्ट सेट कराने वाला हूं एक बात ध्याने में रखिएगा कि कल आज और कल टेस्ट जो आता है वो नहीं आएगा क्योंकि जब मैं अगर कोई भी कमेंट भी करना है तो कर सकते हैं और वीडियो देखने के आपका बहुत धन्यवाद